नमस्कार दोस्तों, टीचर सिन में आपका स्वागत है आज हम डिसकस करेंगे NIT आंद्रप्रदेश में जो बहुत सरा टीचिंग पोजिशन में भेकेंसी आया है उसके बारे में हम डिसकस करेंगे तो जैसे आप यहाँ देख सकते हो यहाँ मेंसे मेंसें किया है आसिटर्ण प्रोफेसर, आसूचिट प्रोफेसर का बहुत सरा भेकेंसी है तो चलिए चलते हो उसके ओफिसियल वेबसाइट में और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिसकस करते हैं तो यह है इसका ओफिसियल वेबसाइट नेशनल इंस्टिटूट अब टेकनोलोजी आंध्रप्रदेश यहाँ आप राइट सेट कॉर्नर में आप देख सकते हो थोड़ा सा नीचे चलते हैं यहाँ लिखा हुए आनॉंसमेंट आनॉंसमेंट के नीचे आप देख सकते हो यहाँ इन्वाइटेशन आप अप्लिकेशन फोर रिक्रूडमेंट अप एकाडेमिक स्टाफ रेगूरल फैकल्टी एनाईट आंध्रप्रदेश और उसके साथ यहाँ भी देखिया यहाँ भी स्क्रॉल हो रहा है वही आडवरडाइजमेंट तो हम इसी के उपर क्लिक करेंगे जब आपका यह पेज ओपन हो जाएगा यहाँ देखे दो चीज मेंचन किया गया एक अडवरडाइजमेंट दो डिटेल्ड नोटिफिकेशन तो पहले हम अडवरडाइजमेंट देखेंगे यह है इसका अडवरडाइजमेंट यहां मेंचन किया गया नेशनल इसीचूट अव टेकनोलोजी आंध्रपादेश अफर सेवला अडवरड़ पोस्ट ग्राजुट बॉस्ट ग्रवरड गया अप्लिकेशन इंदर प्रेस्ट्राइप इंव इनवाइट फोर्माट आर इंवाइट फोर मुश्यू दो अवेबडाइजमेंट पीस्टेट फोर्माट यह जेग वेबसाइट है last date for filling all filling and submission of online application is 16-6-2021 अभी भी बहुत time बगी है एक महिना बाकी है इसका जो last date है 16-6-2021 तो इसका जो detailed notification हम देख लेते हैं यह है इसका detailed notification जैसे कि आप यहां देख सेकते हो Recruitment of Academic Staff and National Institute of Technology आंदरप्रधिश यह discuss करने से पहले मैं ठीके मैं पहले इसको डिसकस कर लेता हूँ तो यहाँ देखे प्रोफेसर मेंशन किया गया है प्रोफेसर का जो salary होगा ये 1,59,100 और associate professor का जो salary होगा ये 1,39,600 इसके साथ assistant professor का जो grade 1 का salary रहेगा ये 1,15,00 और assistant professor grade 2 का रहेगा 73,100 और assistant professor grade 2 का जो रहेगा उसका जो pay level 10 रहेगा उहाँ उसका salary रहेगा 70,900 तो नीचे चलिए कौन-कौन साथ department में कितना vacancy है ये देख सकतो ये है इसका department तो डोड civil engineering में आपको एक vacancy मिलेगा computer science and engineering में आपको 5 vacancy मिलेगा electrical engineering में 5 vacancy मिलेगा electronics and communication engineering में 6 vacancy मिलेगा material and meteorological engineering में एक vacancy मिलेगा and mechanical engineering में 2 vacancy मिलेगा और यहाँ जितने भी सारे vacancies है सारे का सारे permanent position पे तो यहाँ आप देख सकते हो details इसका qualification mentioned किया गया है assistant professor, associate professor, grade 1, grade 2 के लिए क्या-क्या qualification चाहिए आप details में यहाँ देख सकते हो तो specialization भी आप देख सकते हो यहाँ तो यहाँ देख सकते हो general instruction permanent faculty positions are open to the Indian national person of Indian origin यह पूरा Indian के लिए है online application इसके लिए आपको online application नहीं भरना पड़ेगा इसके लिए कुछ offline कुछ नहीं है बाकि सारे के सारे details यहाँ से देख लाना जैसे कि यहाँ date mentioned किया गया है आपका जो last date हो गहाँ यहाँ देखिए यहाँ इसका अप्लिकेशन फॉर्म का जो कॉस्ट अप्लिकेशन फॉर्म फी है यह आपका दो हजार रुपिया और जेनरल और ओबिसिक कैंडिड़ेट और फर अदर्स इडिज वन थाउजन रुपिस और आपको इस अकाउंट इसमें आपको फी भरना पड़ेगा तो ओनलाइन पेमेंट करना पड़ेगा अबागे आपको आपको फेजना पड़ेगा ओनलाइन फिल अप करने के बाद उसको आपको प्रिंटाउं निकालने के बाद इसको आपको भेजना है इस आड्रेस पर इसको भी थोड़ा सा आप पढ़ ले ना डीटेल्स में तो आप नीचे चलते हैं बागी सारे सारे डीटेल्स जो में चैले आप तोड़ा यहाँ देख लेना एक डेखर ना ऐया परमानेंट पोज तो हम यहां क्लिक करते हैं, यह जो vacancy है, यह सारे का सारे ad hoc, means contractual position में vacancy है, देख सेकते आपको, department, जैसी कि इस applications are invited for the following ad hoc faculty positions in the department schools as specialized below, specified below, तो Civil Engineering, Biotechnology, Chemical Engineering, Computer Science and Engineering, Electrical Engineering, Electronics and Communication Engineering, Mechanical Engineering, Metrological and Material Engineering, School of Science and Social, School of Humanities, Physics, Mathematics, Chemistry, English, then School of Humanities and Management. इसके लिए भी qualification यहां mention किया गया है, आप यहां देख सकते हो, और इसको जो salary जो मिलेगा, consolidated salary मिलेगा, 60,000 करके पर मंथ, जिसका PhD डिग्री हो, और जिसके पास PhD डिग्री नहीं है, उनको मिलेगा 50,000 करके पर मंथ, M.E.M. Tech और MBA क्वालिट को, ठीक है, और बाकी details आप यहां सार नीचे देख लेना, और इसका जो apply करने का last date है, यहां आप देख सकते हैं, तो applicant, the appointment is purely untemperate, तो appointment will be terminated by 31st 5, 2022, इसका मतलब एक साल के लिए यह आपका contract रहेगा, with one month notice, whichever is earlier, तो उस बक्त आपको one month notice period भी दिया जाएगा, तो एक साल के लिए यह contract position में रहेगा, बाकी कैसे apply करना है, online सारे के सारे details यहां mention किया गया है, इसको थोड़ा देख लेना, last date है, आपका 31st 5, 2021, इसको थोड़ा देख लेना, यह सारे के सारे contractual position, और अभी मैंने दिखाया, यह सारे के सारे advertisement है, यह है आपका permanent position, तो अभी यहां दो प्रकार का vacancy है, permanent plus contractual, तो आपका मर्जी जिसमें चाहो, आप इसको apply कर सकते हैं, और बागी सारे के सारे जो इसका जो link है, मैं देदूंगा description में, उहां से आप इसको direct access कर सकते हो, डाउनलोड भी कर सकत हो, तो यह है details, जाने से पहले मैं आपको बता दू कि हमारा यह teachers in channel, यह fully dedicated है teachers के लिए, जो भी एक अच्छा teacher, professor, assistant, professor, associate professor बनना चाहते हैं, उनके लिए यह fully dedicated है, यहां हम teachers related बहुत सारे studies, competitive exam and jobs के बारे में हम discuss करते हैं, तो मैं आप सब को request करूँगा, आप इस channel को subscribe कर किजिए और like किजिए, और नीचे जो हमारा social media size दिया गया है, इसमें आप follow किजिए, तो जो भी notification आएगा, आपको सबसे पहले मिल जाएगा, thank you, all the best.